दोस्तों आज का ये वीडियो आप सब लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Professional resume रेडी करना। देखो, जितनी बार भी आप जॉब के लिए गए होंगे तो आप अपने साथ एक हार्ड कॉपी डेटा लेके जाते हो, जो कि होता है आपका resume, जिसमें आपसे रिलेटेड सारी चीज़ें, जैसे कि आपकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या है, टेक्निकल क्वालिफिकेशन क्या है, आपका करियर ऑब्जेक्टिव क्या है, या फिर आपकी पर्सनल डिटेल्स क्या है, वो सारी चीज़ें उस resume में एड ऑन होती है, जिसके बिहाफ पर आपको जज किया जाता है कि आप इस जॉब के लिए सूटेबल है या नहीं। तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप कैसे एक Professional resume डिज़ाइन कर सकते हैं, वो भी खुद से बड़ी आसानी से, और साथ ही एक resume में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, और अगर उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए, जैसे ज़्यादातर एक क्वेश्चन होता है करियर ऑब्जेक्टिव पे, तो आपको क्या जवाब देना है वो भी चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब नॉर्मल ध्यान देते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मैंने यहाँ पे एक resume डिजाइन किया हुआ है, और ये डिजाइन करना कितना ईजी है ये भी आपको भी क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले तो हम क्या करते हैं कि हम यहाँ पे एक नया पेज ले लेते हैं। तो मैं करता हूँ कंट्रोल एन और एक नया पेज यहाँ पे मैं ले लेता हूँ। अब यहाँ पे जब भी आप नया डॉक्यूमेंट लेते हो ms word में, तो आपको बाय डिफॉल्ट जो सेटिंग्स होती है वो आपको मिलती है, जैसे कि पेज आपको लेटर साइज में मिलेगा, पेज का जो यहाँ पे हम लेआउट बात करें वो थोड़ा सा चेंज होता है, तो वो चीज़ें हमें यहाँ पे एडजस्ट करनी है। सबसे पहला काम क्या करना है कि आपको आना है लेआउट सेक्शन में, ऊपर यहाँ पे आपको साइज में जाना है और पेज का साइज चूज कर लेना है ए फोर। इसके बाद आपको मार्जिन में जाना है। आप यहाँ देख पा रहे हो कि मार्जिन आपका यहाँ पे, जिसकी वजह से कर्सर आपका इतने दूर आ रहा है। तो आपको क्या करना है, मार्जिन में जाना है और यहाँ कस्टम मार्जिन में जाकर आपको टॉप से भी ज़ीरो पॉइंट फाइव का मार्जिन दे देना है, बॉटम से भी ज़ीरो पॉइंट फाइव और लेफ्ट से भी ज़ीरो पॉइंट फाइव और राइट से भी ज़ीरो पॉइंट फाइव। यहाँ चारों में मैंने ज़ीरो पॉइंट फाइव लिखा और कर दिया ओके। तो यहाँ पे एक जो बिल्कुल सेट मार्जिन होनी चाहिए जो कि हमारे पेज के हिसाब से फिट रहती है, वो यहाँ पे सेट हो जाएगी। इसके बाद सिंपली आपको डिजाइन टैब में जाना है और यहाँ पे पेज बॉर्डर में जाके आपको यहाँ पे एक बॉर्डर चूज कर लेना है। तो मैं यहाँ पे सबसे सिंपल बॉर्डर जो है वो ये वाला है, तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और कर देता हूँ ओके। और यहाँ पे हमारे पेज का एक फ्रेम हमें यहाँ पे मिल जाता है। अब आपको करना क्या है कि आपको आना है इंसर्ट टैब में, और सबसे पहली चीज़ यानी कि जो हमारी हेडिंग है, कुछ लोग सर्कुलम यानी कि सी वी लिखते हैं और कुछ लोग resume लिखते हैं, तो हम यहाँ पे resume लिखने वाले हैं। तो मैं क्या करूँगा, शेप में जाऊँगा और यहाँ पे एक शेप ले लेता हूँ मैं रेक्टेंगुलर में, और यहाँ पे इस तरीके से हम इसे एड ऑन कर देते हैं कुछ इस तरह से। अब इसे यहाँ पे एडजस्ट करने के बाद आपको इस पे राइट क्लिक करना है और करना है एड टेक्स्ट पे क्लिक, और यहाँ पे सिंपली लिख देना हमको resume. तो हम यहाँ पे लिख देते हैं resume इस तरीके से। फिर इसको सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करने के बाद इसका एक डिफॉल्ट साइज हम ले लेते हैं जो कि हमें बेटर लगे इसके हिसाब से, और जो भी टेक्स्ट आपको बेटर लग रहा है, लाइक ये टेक्स्ट अच्छा लग रहा है या फिर ये अच्छा लग रहा है, जो भी लग रहा है वो आप यहाँ पे चूज कर सकते हो। फिर हमने इसे किया बोल्ड, और एक प्रॉपर साइज क्राइटेरिया में हमने इसको यहाँ पे रख लिया। तो ये साइज बेटर लग रहा है, इसी साइज में हम इसे रख लेते हैं। अगर आपको कोई और फॉन्ट चाहिए तो वो फॉन्ट भी आप यहाँ से चूज कर सकते हो बड़े ही सिंपल तरीके से। तो नॉर्मली यहाँ पे हमारा जो हेडिंग है वो हमने यहाँ पे एडजस्ट कर दिया और आप अगर ध्यान दोगे तो कर्सर हमारा यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है। हमें क्या करना है कि कीबोर्ड से एंड बटन को प्रेस करना है और इसके बाद एंटर करना है, तो कर्सर आपका नीचे आएगा। अदरवाइज क्या होगा कि ये जो शेप है वो भी नीचे आने लग जाएगी। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है। इसके बाद जिसके लिए भी हम ये resume डिजाइन कर रहे हैं उसका नाम हमें लिखना है। जैसे कि यहाँ पे नाम है मोहन कुमार, तो मैंने यहाँ पे लिखा मोहन कुमार। और इसके बाद इनसे रिलेटेड जो डिटेल्स है, लाइक इनका जो कॉन्टैक्ट नंबर है या इनकी ईमेल आईडी है या फिर एड्रेस है, वो चीज़ मैं डाल देता हूँ। तो मैं टैब बटन प्रेस करूंगा यहाँ पे ताकि थोड़ा सा गैप आए और प्रोफेशनल वे में यहाँ पे हम इसे रिप्रेजेंट कर सके। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं दूंगा कॉन्टैक्ट नंबर, तो मैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर दे देता हूँ। इसके बाद फिर मैंने टैब प्रेस किया एंटर करने के बाद, और मैं यहाँ पे दे देता हूँ ईमेल एड्रेस जो कि है Mohan Kumar one two three at the rate Gmail dot com. ये हमने लिखा इनका ईमेल एड्रेस। और इसके बाद हम टैब प्रेस करेंगे, यहाँ पे दे देते हैं एड्रेस। तो मैंने यहाँ पे लिखा main market, Sadarpur, sector forty five, Noida, U P two zero one three zero one. तो यहाँ पे मैंने ये एड्रेस एड ऑन कर दिया। इसके बाद मैं क्या करूंगा, मैं इसको सेलेक्ट करूंगा, थोड़ा सा मैं इसे कर लूंगा यहाँ पे बड़ा, और बड़ा करने के बाद मैं इसे कर देता हूँ बोल्ड और साथ ही मैं कर दूंगा अंडरलाइन ताकि ये बिल्कुल तरीके से यहाँ पे आ जाए। इसके बाद हम क्या करते हैं, इस एरिया को सेलेक्ट कर लेते हैं, थोड़ा सा इसे हम यहाँ पे बड़ा कर लेंगे और इसे हम कर देंगे बोल्ड। इसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे जैसे कॉन्टैक्ट हमने यूज किया है मोहन कुमार, यानी कि जो ईमेल लिखा है और एड्रेस लिखा है, इसके लिए हम यहाँ पे आइकन रिप्रेजेंट कर लेते हैं। तो आप जब इंसर्ट में जाओगे तो यहाँ पे आपको एक आइकन का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये थोड़ी सी यहाँ पे लोडिंग लेगा और यहाँ पे जो भी आइकन आपको चाहिए, जैसे मुझे आइकन चाहिए कॉल का, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कॉल, और जैसे मैं कॉल लिखूंगा मुझे कॉल का आइकन यहाँ पे मिल जाएगा। इसके साथ ही मुझे और किसका आइकन चाहिए, तो मुझे चाहिए यहाँ पे आइकन ईमेल का, तो मैं ईमेल लिखता हूँ और मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। और मुझे आइकन चाहिए यहाँ पे होम का, यानी कि एड्रेस, तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ। तीन मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया और मैं कर देता हूँ इंसर्ट। अब तीनों के तीनों यहाँ पे आ जाएंगे जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। और आपको करना क्या है, इसे सेलेक्ट करके रैप टेक्स्ट में जाना है, जो कि ऊपर आपको यहाँ फॉर्मेट टैब में मिल जाएगा। और इसके बाद आपको करना है इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट। यही चीज आपको इनके साथ भी करना है ताकि आप इसे इजीली एडजस्ट या फिर मूव कर सको। अब देखो सब चीजें अपनी जगह पे आ गई। कंट्रोल और माउस की मदद से मैं इसे थोड़ा सा बड़ा कर लिया मैंने यहाँ पे, और मैं इन सबको ऐसे देखो सेलेक्ट करके छोटा कर रहा हूँ। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं इसे यहाँ पे यूज कर पा रहा हूँ। और इस तरीके से ये जो है प्रोफेशनल वे में आप यहाँ पे देखो आइकन्स के साथ अपना जो डेटा है वो यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकते हो। तो नॉर्मल जो हमारा डेटा है वो आ जाता है यहाँ पे। इसके बाद हम इस पूरे एरिया को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे जाना है हमें लाइन स्पेसिंग में और कर देना है रिमूव स्पेस पे क्लिक। रिमूव स्पेस पे क्लिक करने के बाद आपके आइकन्स थोड़े बहुत यहाँ पे ऊपर नीचे हो जाते हैं, तो इसको आपको मैनुअली यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है कुछ इस तरीके से, जो कि बहुत ही सिंपल होने वाला है। तो बस आपको इसे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे एडजस्ट कर देना है। तो अब हमारे पे यहाँ पे जो डेटा है वो यहाँ पे आ गया है। अगर आपको ज़रूरत लगती है इसे थोड़ा सा छोटा करने की तो आप इसे थोड़ा सा छोटा कर सकते हैं। इसके बाद बात कर लेते हैं इमेज की। तो इमेज में क्या करता हूँ कि ऑनलाइन ही कोई इमेज ले लेता हूँ। तो मैं यहीं पे इंसर्ट में जाता हूँ और ऑनलाइन पिक्चर्स पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से स्क्रीन में सामने आएगी। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ पासपोर्ट साइज फोटो। तो मुझे एक इमेज यहाँ पे मिल जाएगी जो कि मुझे ऑनलाइन ही सर्च करके देगा। तो मुझे यहाँ पे मल्टीपल इमेजेस मिल गए। मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और कर लेता हूँ इंसर्ट। तो इंसर्ट करने के बाद यहाँ पे ये डाउनलोड कर रहा है इस इमेज को और ये जो इमेज है वो डाउनलोड होके अभी ऑन स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। जो भी आपकी इमेज रहेगी आपको वो ऐड ऑन करना है। तो फिलहाल मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे ऑनलाइन इमेज ले रहा हूँ, आपको अपनी लेनी है। तो यहाँ पे मैंने क्या इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट और इसके बाद मैं इसे क्या करता हूँ यहाँ पे उठा के सिंपली रख लेता हूँ यहाँ पे। तो इसे हम थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं और ये आगे हमारी इमेज यहाँ पे कुछ इस तरीके से। इसके बाद हम इंसर्ट में ही जाएंगे और शेप में जाके दोबारा एक रेक्टेंगुलर शेप लेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक एक बैरिकेड दे देंगे इसको, ठीक है, जिसे हम लाइन की तरह भी यहाँ पे यूज कर पा रहे हैं। तो जो भी कलर आप देना चाहो, लाइक मुझे ये कलर ज़्यादा बेटर लग रहा है तो मैं यही कलर यहाँ पे दे देता हूँ। तो यहाँ पे जो हमारा बैरिकेशन है, मतलब अपर जो हमारा पोर्शन है वो यहाँ पे रेडी हो चुका है और इसको जैसे आप एडजस्ट करना चाहो वैसे आप यहाँ पे इसको एडजस्ट कर सकते हो, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। तो हमारा अपर फॉर्मेट यहाँ रेडी हो चुका है। अब बात करते हैं नेक्स्ट चीज़ों की। तो यहाँ पे आए, दोबारा से आपको कीबोर्ड से एंड बटन प्रेस करना है और करना है एंटर। आप आओगे नीचे, यहाँ पे सबसे पहली चीज हम क्या देंगे, करियर ऑब्जेक्टिव। अब यहाँ पे अगर मैं दूसरी जगह आपको शो करूँ तो यहाँ पे करियर ऑब्जेक्टिव में मैंने लिखा है to have a career in a professional organisation and put all my efforts into the growth of organization and have a great working environment. देखो इसका सीधा मतलब क्या है, करियर ऑब्जेक्टिव यानी कि आप अपनी करियर को लेके आपका क्या ऑब्जेक्टिव है। सीधा यहाँ पे अगर जो नरेशन मैंने दिया है इसका मतलब ये है कि मैं एक प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन में अपना करियर बनाना चाहता हूँ जहाँ पे मैं अपने एफर्ट्स के साथ उस ऑर्गेनाइजेशन को भी ग्रो कर सकूँ और मुझे एक ग्रेट वर्किंग एनवायरनमेंट वहां पे मिले। तो अगर मैं इस नरेशन की बात करूं तो इसका सीधा बेनिफिट ये होता है कि एक इंप्रेशन आप रिप्रेजेंट करते हो अपने करियर ऑब्जेक्टिव के थ्रू। हालांकि इसमें कितनी सच्चाई है यानी कि आप इस चीज़ को कितना करोगे नहीं करोगे वो बात की बात है, बट करियर ऑब्जेक्टिव में हम ये दिखाते हैं कि हमारा जो विजन है, हमारा गोल है वो कैसा है, तो वो चीज़ हम रिप्रेजेंट करते हैं। तो इतना ज़्यादा लिखने से अच्छा है कि मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ, आप नॉर्मल टाइपिंग कर लेना। तो मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ और मैं कर देता हूँ इसको पेस्ट, तो ये आ गया यहाँ पे। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टर्म है वो क्या है, एकेडमिक क्वालिफिकेशन। तो मैं यहीं पे आता हूँ, मैंने लिखा एकेडमिक क्वालिफिकेशन, मैंने ये चीज़ यहाँ पे लिख दी। इसके बाद जैसे आपकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या होती है, जो भी आपकी स्कूलिंग से रिलेटेड है, मतलब जो भी आप एक प्रॉपर स्टडी कर रहे हो, लाइक टेंथ हो गया, ट्वेल्थ हो गया, ग्रेजुएशन हो गया, उन्हें हम एकेडमिक क्वालिफिकेशन बोलते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिखा कि tenth passed from U P board in two thousand twelve. इसके बाद मैंने लिखा twelfth passed from U P board in two thousand fourteen. और इसके बाद मैं लिख देता हूँ लाइक ग्रेजुएशन, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ graduate with B Com from Delhi University in two thousand seventeen. तो ये मैंने यहाँ पे डाल दिया एकेडमिक क्वालिफिकेशन। इसके बाद बात कर लेते हैं टेक्निकल क्वालिफिकेशन के। अब जैसे आप कहीं कंप्यूटर कोर्स करते हो या फिर मान लो कि आपने कुछ पॉलिटेक्निक वगैरह की है या फिर I T से आपने कुछ कोर्स डिप्लोमा वगैरह किया है, तो वो आ जाएगी आपकी टेक्निकल क्वालिफिकेशन में। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टेक्निकल क्वालिफिकेशन की टेक्निकल क्वालिफिकेशन क्या है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया कि सिक्स मंथ का आपने डिप्लोमा किया है, six month diploma in financial accounting, यानी कि एक कोर्स होता है जो कि बेसिकली कॉमर्स स्टूडेंट्स करते हैं, डी एफ ए। आपने कोई और कोर्स किया लाइक basic computer course हो गया, ए डी सी ए हो गया, या कोई और अदर कंप्यूटर कोर्स है, कोई और अदर टेक्निकल क्वालिफिकेशन आपने की है, तो वो चीज़ आप टेक्निकल क्वालिफिकेशन की कैटेगरी में मेंशन कर सकते हो। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसर्न होता है, जो कि है एक्सपीरियंस। ये ज़्यादातर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप कहीं पे भी इंटरव्यू देने जाते हो तो उनका एक सवाल होता है कि आपके पास क्या एक्सपीरियंस है जिसके भी आप पे हम आपको हायर करें। तो अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो आप क्या लिखोगे, फ्रेशर। और अगर एक्सपीरियंस है तो आप उस एक्सपीरियंस को मेंशन करोगे। जैसे मैं यहाँ पे एक एक्सपीरियंस डाल देता हूँ, like one year experience as an accountant at Amit Traders. तो हमने यहाँ पे एक एक्सपीरियंस मेंशन कर दिया। अगर आपके पास ज़्यादा एक्सपीरियंसेस है तो वो एक्सपीरियंसेस आप यहाँ पे लिख सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट टर्म आ जाता है पर्सनल डिटेल्स, जैसे कि आपका नाम, फादर्स नेम, डी ओ बी या फिर मैरिटल स्टेटस, तो वो सब चीज़ें आ जाती है पर्सनल डिटेल्स में। तो वो मैंने यहाँ पे लिखा। अब यहाँ पे देखो मैं एक ट्रिक आपको बताने वाला हूँ। पर्सनल डिटेल्स जो हम लिख रहे हैं तो हमें लिखना है बीच में, तो यहाँ पे जो टैब की होती है कीबोर्ड की, आपको उसे प्रेस करना है। तो मैंने एक दो, तो मैंने यहाँ पे दो बार टैब प्रेस किया। मैं यहाँ पे लिखता हूँ सिंपली नेम, और इसके बाद आपको एक दो तीन चार, तो हमने यहाँ पे जो है एक जो मिड पॉइंट है वो हमने यहाँ पे इसका डाल दिया। या फिर आप एक लेवल कम करना चाहो तो एक लेवल हम कम कर सकते हैं यहाँ पे। फिर हम टैब प्रेस करेंगे। यहाँ पे हमने नाम डाल दिया कि नाम क्या है इसका, मोहन कुमार। इसके बाद फिर एक टैब मैंने प्रेस किया, दो टैब प्रेस किया, तो यहाँ पे आ गए हम फादर्स नेम में। फिर हम यहाँ पे आए, हमने यहाँ पे दिया फादर्स नेम, तो हमने डाल दिया यहाँ पे मिस्टर मनोहर कुमार। फिर हम यहाँ पे आते हैं और फिर हमने डाला यहाँ पे डी ओ बी, तो डी ओ बी हम डाल देते हैं इनके twenty nine zero five nineteen ninety six. इसके बाद हम डाल देते हैं मैरिटल स्टेटस इनका, तो ये हमने डाला यहाँ पे, और हम यहाँ पे डाल देते हैं कि ये भाई साहब अभी अनमैरिड है। इसके बाद हम यहाँ पे डाल देते हैं परमानेंट एड्रेस, जिसे हम शॉर्ट में लिख देते हैं यहाँ पे पी डॉट एड्रेस, यानी कि परमानेंट एड्रेस। तो हमने यहाँ पे डाला और मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, टैप करते हैं हम, मेन मार्केट बरोला सेक्टर, या फिर मैं हाउस नंबर करके डाल देता हूँ, ज़्यादा बेटर रहेगा। तो हाउस नंबर हम यहाँ पे डाल देते हैं, house number twenty three Barola sector forty nine Noida U P two zero one three zero one. इसके बाद लास्ट चीज़ हमें क्या डालनी है, जहाँ पे भी आप इंटरव्यू देने जाते हो तो वहाँ पे दो सेक्शन आपको डालने होते हैं। एक हो गया डेट का और मैंने यहाँ पे कॉलन दिया, फिर शिफ्ट होल्ड करके आपको जो डैश की है जो कि इक्वल के साइड में है माइनस जैसा, इसको आपको प्रेस करना है। एक लाइन यहाँ पे आ जाएगी और हम यहाँ पे डाल देते हैं प्लेस। इसके बाद सेम यही चीज़ आपको यहाँ पे करनी है। अब इसके बाद क्या करेंगे, हमारे यहाँ पे डेटा रेडी हो चुका है। अब हमें करना है इसमें फॉर्मेट। तो देखो सबसे पहले मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे यहाँ पे जाना है शेप फिल में और आपको जो भी कलर रखना है वो हमने सेलेक्ट किया। इसके बाद इसे हम बड़ा कर लेते हैं, यहाँ पे हम कर लेते हैं इसे सेंटर में और इसका जो टेक्स्ट फॉर्मेशन है वो मैं कर देता हूँ बड़ा। तो इसके लिए आपको यहाँ जाना है चेंज केस में और कर देना अपर केस में। शॉर्टकट क्या है, शिफ्ट एफ थ्री, ये आप ध्यान रखें। तो ये मैंने किया। मैं करूंगा फॉर्मेट पेंटर, इसको सेलेक्ट कर रखा है मैंने, मैं करूंगा फॉर्मेट पेंटर और एकेडमिक क्वालिफिकेशन पे आके मैं इसको सेलेक्ट कर दूंगा। फिर मैं करूंगा फॉर्मेट पेंटर और टेक्निकल क्वालिफिकेशन में मैंने इसको सेलेक्ट किया। फिर करेंगे फॉर्मेट पेंटर, एक्सपीरियंस पे क्लिक किया। फिर करेंगे फॉर्मेट पेंटर, पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक किया। तो मुझे सब पे अलग अलग मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ी, एक फॉर्मेट मैंने रेडी किया, उसी को सब पे अप्लाई कर दिया। इसके बाद यहाँ पे एक्स्ट्रा गैप आ रहा है जो मुझे नहीं चाहिए तो मैं हटा देता हूँ। यहाँ पे भी एक्स्ट्रा गैप है हटा देते हैं, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी हटा दिया। इसके बाद हम इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे आता हूँ और ये वाला जो फॉर्मेट है ये हमने ले लिया और लाइन स्पेसिंग हम यहाँ पे रख लेते हैं, एड स्पेस कर देते हैं और ये रख लेते हैं वन पॉइंट फिफ्टी। इसके बाद मैं इसे थोड़ा सा यहाँ पे बड़ा कर देता हूँ, जो साइज है वो थोड़ा सा एक लेवल बड़ा कर देते हैं और हम इसका बोल्ड पोर्शन हटा देते हैं। जो चीज़ हमें बोल्ड रखनी है, लाइक टेंथ मुझे बोल्ड रखना है तो मैंने इसको बोल्ड कर दिया, ट्वेल्थ मुझे बोल्ड रखना है मैंने बोल्ड कर दिया और यहाँ पे बीकॉम को मुझे बोल्ड करना है मैंने बोल्ड कर दिया। इसके बाद सिक्स मंथ का एक्सपीरियंस इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। दोबारा इसी में आएंगे, ये वाला एरो सिंबल दिया, एक लेवल इसका बड़ा कर देते हैं यहाँ पे हम और यहाँ पे जो गैप है वो थोड़ा सा हम दे देंगे, एड स्पेस करेंगे और यहाँ पे एड स्पेस कर दिया तो यहाँ पे हमें गैप मिल जाएगा। इसके बाद सेम यहीं पे आएंगे, दोबारा से यही फॉर्मेट को हम कॉपी कर लेते हैं यहाँ पे और इस फॉर्मेट को यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं कुछ इस तरीके से। इसके बाद आ जाते हैं पर्सनल डिटेल्स पे, आपको इसको सेलेक्ट करना है सिंपल, एक लेवल आपको इसको बड़ा करना है और बड़ा करने के बाद यहाँ पे आएंगे और हम कर देंगे यहाँ पे वन पॉइंट फिफ्टीन कर देते हैं हम, या थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं इसको। बड़ा करने के बाद सिंपली यहाँ पे आना है, टैब, एक सिंगल टैब आपको प्रेस करना है। ये सब कुछ देखिए अपने हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा। और ये जैसे कि नीचे आ गया है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक सिंगल एंटर प्रेस करना है और फिर टैब करके इसको आगे कर लेना है इस तरीके से। फिर हम इसको सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आए और इसे हमने किया एड स्पेस और यहाँ पे जो इसका साइज है वो थोड़ा सा हम यहाँ पे बड़ा कर देंगे। तो अब आप यहाँ पे नोटिस करो तो आपका जो resume है वो यहाँ पे क्रिएट हो जाता है। जितना टाइम आप दोगे एडिटिंग में उतने अच्छे तरीके से आप इसे डिजाइन कर पाओगे।
एंड I hope कि जितने भी टर्म्स है लाइक करियर ऑब्जेक्टिव क्या है या फिर आइकन्स आप कैसे इसमें पुट ऑन कर सकते हो, और इसमें जो टर्म्स है like technical qualification, academic qualification, personal details, ये सब चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। बेसिकली मैं बात करूँ तो resume बनाना कोई भी स्टफ नहीं है। अगर आपको एम एस वर्ड आता है आप बड़ी आसानी से resume क्रिएट कर सकते हो, लेकिन इससे रिलेटेड जो टर्म्स है जिन्हें आपको कैसे रिप्रेजेंट करना है इसमें ही आप ज़्यादातर डाउट में रहते हो। एंड I hope कि अब ये जो डाउट है वो आपको क्लियर हो गया हो। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही एक कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। Thank you.